हाय फ्रेंड्स, मैं शिव सर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल के knowledge technical में। फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो ट्रेड थ्योरी से संबंधित है। ट्रेड थ्योरी फिटर, जिसमें पेपर वन का जो एग्ज़ाम हो रही है सीबीटी की एग्ज़ाम, उसकी मैं तैयारी करा रहा हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आते हैं अपने टॉपिक पे। और अपने टॉपिक पे आने से पहले एक बार फिर से आप लोगों से आग्रह करता हूं कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें। और सब्सक्राइब करते समय आपको यह ध्यान देना है कि सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन का बटन होता है उसको प्रेस कर लीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ वो आप तक सबसे पहले पहुँचे और इसका आपको लाभ मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गवाए आते हैं अपने टॉपिक पे। आपके जो है स्क्रीन पे ये पहला प्रश्न है। प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प चुनिए। पहला प्रश्न है कि भारी लोड को तल से उठाते एवं रखते समय हाथ की उंगलियों को चोट से बचाने के लिए क्या-क्या उपाय किए जाते हैं। ऑप्शन है आपके ए रोलर लगाते हैं, बी स्टैंड पर रखते हैं, सी लकड़ी के गुटके लगाते हैं, डी ग्रीस लगा देते हैं। तो देखिए, हमेशा आपको याद रखना है कि अगर हैवी लोड है तो अगर उसको उठाना है और हाथ की उंगली को अगर चोट से बचाना है तो वहाँ पे लकड़ी के गुटके लगाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट और सही आंसर है। चलिए इसको हम टिक लगा लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर मेरा सी करेक्ट और सही आंसर है। चलिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार है। अगला प्रश्न है आपका कि आदेशात्मक चिन्ह है, यहाँ पे एक साइन दिखाई दे रहा है, ये क्या है? ए आदेशात्मक चिन्ह है, बी चेतावनी चिन्ह है, सी निषेधात्मक चिन्ह है, डी सुरक्षात्मक चिन्ह है। तो यहाँ पे जो एक देख रहे हैं कि हेड बना हुआ है यहाँ पे और ऊपर जो है दर्शाया गया है कि आपको ओवरहेड है, तो यहाँ पे क्या है, ये आपको चेतावनी चिन्ह है, इसलिए ऑप्शन नंबर मेरा बी करेक्ट और सही आंसर है। चलिए मैं इसको टिक लगा देता हूँ। आगे बढ़ता हूँ फ्रेंड्स, अगला प्रश्न देखता हूँ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार है, निम्न चित्र किसका सूचक है? ए आदेशात्मक चिन्ह, बी चेतावनी चिन्ह, सी निषेधात्मक चिन्ह, डी सुरक्षात्मक चिन्ह। तो यहाँ पे जो आपको ये साइन दिया गया है ये चेतावनी चिन्ह है कि यहाँ पे आपको आग लगने का खतरा है, इसलिए आप सावधान रहें।
तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी मेरा करेक्ट और सही आंसर है। चलिए मैं आगे बढ़ता हूँ और अगला प्रश्न देखता हूँ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर इस प्रकार है। अगला प्रश्न है कि तैलीय फर्श को निम्न के द्वारा साफ करना चाहिए। कह रहा है कि अगर हमारा जो फर्श है वो ऑयली है तो हम कैसे साफ करेंगे। ऑप्शन नंबर ए रेत डालकर, बी पानी डालकर, सी सी ओ टू का स्प्रे करके, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मेरा यहाँ करेक्ट और सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, अगर ऑयली फर्श है तो वहाँ पे आप रेत, जिसको हम बालू के नाम से वह डालकर आप साफ कर सकते हैं। आगे बढ़ता हूँ फ्रेंड्स और अगला प्रश्न देखता हूँ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। सुरक्षा चिन्ह दर्शाता है क्या? ए, यहाँ पे ये जो साइन दिया गया है तो यहाँ ये क्या बता रहा है? ऑप्शन आपके ये है कि मिलिंग कटर का प्रयोग, बी है समायोज गार्ड का प्रयोग, सी है वर्कशॉप एरिया, डी है शून्य का संरक्षण पहने। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे ये जो साइन दिया गया है कि यहाँ पे आप गार्ड का प्रयोग कीजिए, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट और सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ता हूँ और अगला प्रश्न देखता हूँ। अगला प्रश्न है आपका कि दिया गया चित्र किसका सूचक है? यहाँ पे तो ऑप्शन आपके हैं ए आदेशात्मक चिन्ह है, बी चेतावनी चिन्ह है, सी निषेधात्मक चिन्ह है और डी सूचनात्मक चिन्ह है। तो ये क्या है? प्लस का साइन दिया है, मतलब सूचनात्मक चिन्ह है कि यहाँ पे बगल में अस्पताल है। तो ऑप्शन नंबर डी मेरे करेक्ट और सही आंसर है। चलिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि टेम्पर्ड जॉब को ग्राइंड करते समय ठंडा करने के लिए प्रयोग करते हैं। ए हवा, बी रेत, सी पानी, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए जब भी कोई जॉब को हम हार्ड करते हैं तो उसको टेम्पर जब करते हैं तो उसके लिए हम पानी का उपयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर मेरा सी करेक्ट और सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि चीजल का हेड किस प्रकार का होना चाहिए? Option number A plane, B goal, C mushroom, D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता होगा कि चीजल का हेड मशरूम होना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर सी मेरा करेक्ट और सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार है। <clears throat> अगला प्रश्न है कि आर्क वेल्डिंग की स्थिति में अपनी आँखों की सुरक्षा के लिए प्रयोग करना चाहिए। अगर आप वेल्डिंग का कार्य कर रहे हैं आर्क वेल्डिंग, तो वहाँ पे आप अपने आई आँख को बचाने के लिए क्या पहनिएगा? तो ऑप्शन नंबर ए है गहरे रंग के शीशे वाली स्क्रीन, बी है धूप के चश्मे, सी है मास्क, डी है साफ शीशे। तो आपको पता होनी चाहिए कि इसका करेक्ट और सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि उस समय आपको गहरे रंग के शीशे वाली स्क्रीन पहननी है।
अब आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कार्यशाला में कार्य के दौरान पहनने में प्रयोग करते हैं क्या? कार्यशाला किसको कहते हैं? वर्कशॉप को। तो वर्कशॉप में हम क्या पहनते हैं भाई? तो देखिए ऑप्शन नंबर ए ढीले कपड़ों का, बी टाई मफलर व चप्पल का, सी हाथ में घड़ी व अंगूठी का, डी डंगरी जूते व चश्मे का। तो देखिए कार्यशाला में कार्य के दौरान हमको ये पहनने होते हैं, जो हमारा ड्रेस होता है उसको हम डांगरी कहते हैं, फिर जूते व चश्मे का उपयोग करना होता है। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट और सही आंसर है। अब आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है कि फाइव एस संकल्पना का मुख्य उद्देश्य क्या है? आपके ऑप्शन है ए अपव्यय को कम करना, बी है अपव्यय एवं समय की बचत करना, सी है अपव्यय एवं खर्चे की बचत करना, डी है अपव्यय को कम करते हुए उत्पादकता को बढ़ाना। देखिए बहुत सारी जो है फैक्ट्रियाँ इसी जो है आपका संकल्प पे काम कर रही, जिसका नाम फाइव एस दिया गया है। तो इसका मुख्य उद्देश्य है फ्रेंड्स अपव्यय को कम करते हुए उत्पादकता को बढ़ाना। जैसा कि आप थंबनेल में देखिएगा ये प्रश्न डाला गया है, तो इसका यही करेक्ट और सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। अब आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से फाइव एस संकल्पना के अनुसार उत्पादन की सारी प्रक्रिया सरल एवं स्पष्ट होनी चाहिए। क्या है? ऑप्शन नंबर ए है सिस्टेन, बी है सिस जो है सिसो, फिर सी है सिस्केस्टिसु और डी है सिस्टेस्की। तो हमारा करेक्ट और सही आंसर है फाइव एस संकल्पना के अनुसार उत्पादन की सारी प्रक्रिया सरल एवं स्पष्ट होनी चाहिए। किसके अनुसार? तो सिस्के के अनुसार S E I S O option number B. चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए बहुत ही लाजवाब प्रश्न है। चित्र में दर्शाए गए चिन्ह की पहचान कीजिए। यहाँ पे ये जो चित्र दिया गया है ये क्या है? ए है चेतावनी, बी है आदेशात्मक, सी है निषेधात्मक, डी है सूचनात्मक। तो ये जो चिन्ह दिया गया है ये हमारा चेतावनी का चिन्ह है, इसलिए ऑप्शन नंबर मेरा एक करेक्ट और सही आंसर है। चलिए हम उसको फिर से टिक लगा लेते हैं। तो मेरा करेक्ट और सही आंसर ऑप्शन नंबर ए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पे ये देख रहे हैं, इसको मैं मिटा देता हूँ। ये इरेजर से मैंने मिटा दिया यहाँ पे। ये चलिए देखिए मिट नहीं रहा है, मिट गया, मिट गया थोड़ा सा। हाँ, अब प्रश्न पे आते हैं। प्रश्न हम देखते हैं, यहाँ पे प्रश्न है हमारा कि भाई जूम हो जाओ। प्रश्न है, फाइव एस संकल्पना का उद्गम कहाँ से हुआ? ए चीन, बी अमेरिका, सी जापान, डी भारत। तो जैसा कि आपको पता है कि फाइव एस संकल्पना का उद्गम जापान से हुआ, क्योंकि वहाँ के लोग बहुत ही मेहनती हैं और सिस्टमेटिक ढंग से काम करते हैं। जापान ऐसा छोटा सा देश है लेकिन वह विकसित देश है, क्योंकि वहाँ काम करने का जो तरीका है वो फाइव एस सिस्टम पे काम करता है। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में से कौन सा शब्द फाइव एस संकल्पना का नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है सिंप्लीफाइंग, बी है सेल्फ डिसिप्लिन, सी है सॉर्टिंग, डी है सिक्योरिटी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी मेरा सही आंसर है, सिक्योरिटी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सा शब्द फाइव एस संकल्पना का है? क्या है वो? A safety, B security, C जो है सिंप्लीफिकेशन सिंप्लीफाइंग सॉरी, डी है सेटिस्फिकेशन। तो इसका करेक्ट और सही आंसर है फाइव एस संकल्पना का है वो है सिंप्लीफाइंग, ऑप्शन नंबर मेरे यहाँ पे सी। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है, बहुत ही शानदार। देखिए वहाँ पे थ्री एस का बताया गया, निम्न में से कौन सा शब्द थ्री एस संकल्पना का नहीं है? ए है स्टैंडर्डाइजेशन, बी है सॉर्टिंग, सी है सेल्फ डिसिप्लिन, डी है सेटिस्फेक्शन। तो इसका करेक्ट और सही आंसर है सेटिस्फेक्शन, ऑप्शन नंबर डी। आपको याद रखना है, अगर परीक्षा पास करनी है तो भैया इसको याद रखिए और साथ ही साथ जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट भी कीजिए, आपका सपोर्ट ज़रूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा उद्देश्य फाइव एस संकल्पना का नहीं है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन। ए डाटा का विश्लेषण, बी उन्नत संयंत्र अनुरक्षा, सी गुणवत्ता, डी बेहतर सेहत और सुरक्षा। तो जैसा कि फाइव एस जो है संकल्पना में ये आपका बी सी डी सारा आ रहा है लेकिन ए नहीं आ रहा, डाटा का विश्लेषण, तो ए हमारा करेक्ट और सही आंसर होगा। चलिए हम मैं इसको टिक लगा देता हूँ यहाँ पे। भैया टिक लगने में क्यों घबराते हो, तो यहाँ मैंने टिक लगा दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न फिर यहाँ पे इरेजर चलाना होगा, गलती तो गलती ही होती है। चलिए मैं इसको फिर से मिटा देता हूँ। हाँ चलिए मैंने मिटा दिया। अब प्रश्न पे आते हैं।
हम्म हमारा अब इरेजर को हटा दिया मैंने। हाँ, अब आया बी आई एस का अर्थ क्या है, तो option A bureau of Indian standard, B bureau of international standard, C bureau of जो है इंडस्ट्री नार्गे नार्गेन स्टैंडर्ड, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए बी आई एस का अर्थ होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। चलिए ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट और सही आंसर था। चलिए इसको मैंने टिक मार लिया। अब आगे बढ़ता हूँ और अगला प्रश्न देखता हूँ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार है, धूम्रपान निषेध का प्रतीक है। जैसा कि आप देख रहे हैं धूम्रपान मतलब जैसे सिगरेट हो गया, बीड़ी हो गया, ये सब जो हम लोग पीते हैं, गांजा हो गया, तो वहाँ नहीं पीना है। तो कौन सा साइन दिया हुआ, option number A, B, C, D. तो देख रहे हैं कि ऑप्शन नंबर ए में जो है धुआं उड़ता हुआ उस पर क्रॉस का निशान है, तो ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट और सही आंसर है। तो ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट और सही आंसर है, मैंने बता दिया। तो फ्रेंड्स ये थे कुल जो है आपको 28 क्वेश्चन और मैंने आपको कराया। ये प्रश्न आपको कैसा लगा, तैयारी मेरे साथ कीजिए। और ये जो पेन मैंने प्रश्न बताया ये पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं, उसी के आधार पर मैंने बनाया है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा नहीं भी लगा हो तो आप भी कमेंट्स करके हमको बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, thanks.